खुशामदीद आपके पसंदीदा एस्ट्रोलॉजी चैनल पर, जहां हम आपकी रोज़ाना की पेशगोइयां बताएंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आएँ तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपकी मदद बहुत अप्रिशिएट की जाएगी और उसे बहुत मोहब्बत से याद रखा जाएगा। आपके प्यार और ताउन का बहुत शुक्रिया। Aquarius Weekly Love Horoscope for single and married persons, 9 सितंबर ता 15 सितंबर 2024। पीर के दिन मरीख और नेपचून के दरमियान मुरब्बा बनने की वजह से आपके अंदर एक ऐसी बेचैनी पैदा होती है कि आप बस अपनी सारी जिम्मेदारियों को एक तरफ रखकर कहीं दूर जाना चाहते हैं। ऐसा लगता है कि आप सब कुछ छोड़कर आज़ादी का मज़ा लेना चाहते हैं और शायद आपको लगे कि आपकी सिमत और हौसला की कमी आपको किसी ऐसे शख्स की तरफ ले जा रही है जो बस ज़िंदगी का मज़ा लेना चाहता है। कभी कभार एक ऐसा साथी या मोहब्बत करने वाला शख्स जो आपके साथ सिर्फ अच्छा वक्त गुजारना चाहता हो, काफ़ी महसूस होता है। और सच कहूँ तो यही कुछ आप इस लम्हे में चाहते हैं। जब हफ्ते का दरमियानी हिस्सा आता है तो चीज़ें और भी ज़्यादा शदीद हो जाती हैं, क्योंकि मरीख जो बहुत ताकतवर और पुरजोश है, जज्बाती कैंसर के साथ मिल जाता है। उस वक्त आप अपने जज्बात में गहराई से डूबे हुए महसूस करते हैं और ये सोचते हैं कि क्या आप में वाकई इतनी हिम्मत होगी कि आप अपने चाहने वाले तक पहुंचकर अपनी तमाम बातें सामने रख सकें। लेकिन सवाल ये है कि क्या आप ये सब कर पाएंगे एक्वेरियस? शायद नहीं, लेकिन ये सोचना एक दिलचस्प फंतासी ज़रूर है जिसका लुत्फ उठाया जा सकता है। हफ्ते के आखिर में मरक्यूरी, जो एक बेहतरीन बातचीत करने वाला सैयारा है, कनी के साथ शिराकत करता है, जो इसकी अपनी अलामतों में से एक है। ये शिराकत आपको अपनी बातों में ज़्यादा दुरुस्त और काबिल एतमाद बनने में मदद देती है। अगर आपका मतलब नहीं है तो वो बात क्यों कहीं जो आप महसूस नहीं करते। मरक्यूरी का ये ट्रांजिट आपको सिखाना चाहता है कि बातचीत में सच्चाई और ईमानदारी कितनी अहम होती है। ये एक ऐसा सबक है जो आपकी ज़िंदगी को बेहतर बना सकता है और दूसरों के साथ आपके ताल्लुकात को मजबूत कर सकता है। पीर का दिन आपके लिए कुछ ख़ास सवालात लेकर आता है, जैसे मरीख नेपचून स्क्वायर आपको सोचने पर मजबूर करता है कि आप अपने ताल्लुकात की जिम्मेदारियों से कैसे बच सकते हैं। क्या आपको वाकई उन जिम्मेदारियों का सामना करना चाहिए या सिर्फ खुद को कुछ वक्त देने की ज़रूरत है? कोब, अगर आप हर वक्त तन्हा रहना चाहते हैं तो फिर आप रिश्ते में क्यों हैं? ये एक सवाल है जिस पर आपको गहराई से गौर करने की ज़रूरत है। बुध के रोज़ जब शदीद मरीख और जज्बाती कैंसर आपस में शिराकतदार बनते हैं तो हालात गर्म हो सकते हैं।
ख़ास तौर पर अगर आप या आपका साथी अपने मौजूदा जज्बात को पूरी तरह बयान नहीं कर पाते। क्या ये ताल्लुक़ गलत सिमत की तरफ जा रहा है? कोई भी बड़ा फैसला करने से पहले थोड़ी देर के लिए रुक जाएं और ख़ुद को ये सोचने का मौका दें कि क्या वाकई आप इस ताल्लुक़ को आगे बढ़ाना चाहते हैं। हफ्ते के आखिर में जब कनी उतारिद को मुतासिर करना शुरू करती है तो आपके अंदर हालात को बेहतर समझने की सलाहियत बढ़ जाती है। आप इतवार के दिन बैठकर हर चीज़ के फ़ायदे और नुकसानात को तोल सकते हैं और इन हालात का तजज़िया कर सकते हैं जिनका आप हालिया दिनों में सामना कर रहे हैं। हर चीज़ को सामने रखें, तमाम कार्ड्स मेज़ पर रखें और देखें कि वो कहाँ गिरते हैं। मुमकिन है कि नतीजा आपको हैरान कर दे और आपके सामने एक नया रास्ता खुल जाए जो आपने पहले नहीं देखा था। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आएँ तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपकी मदद बहुत अप्रिशिएट की जाएगी और उसे बहुत मोहब्बत से याद रखा जाएगा। आपके प्यार और तआवुन का बहुत शुक्रिया।